प्रदेश में 68,500 सिख्षक भरती मामली में हाई कोट का फैसला आया है मूल बिग्यापन पर भरती का हाई कोट ने दिया आदेश 40-45 कट अप पर होगी सिख्षक भरती परिक्षा के बाद सरकार ने कट अप 30-33 कर दी थी परिक्षा के बाद कुछ अभ्यरतियों ने हाई कोट में लगाई थी गुहार भरती मूल बिग्यापन पर कराय जाने को लेकर ये गुहार लगाई गई थी बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं उत्तर प्रदेश से आज की बड़ी खबर भरती मूल बिग्यापन पर कराय जाने की गुहार और उसको लेकर बड़ी खबर अरुन चत्रवेदी जुड़रा है हमारे साथ हमारे सेयोगी अरुन किस तरह से इस खबर को देखें अभियरतियों के लिए राहत क्योंकि संग्याल लिया गया है अगर इसकों साथ तरीके से देखें तो ये योगी सरकार को करारा जटका हुआ है कोर से क्योंकि पहले योगी सरकार के तरह से जब 68,500 की सिखें भरती की विग्यापन निकाला आता है तब जन्दल कर्टेगरी के लिए 45 परसंट और SPS की कोटे से 40 परसंट निकाला आता है लेकिन परिक्षा के कुछ दिन पूर भी अधिकारी कार्ज कुजारी करते हैं और उसी की कार्ज कुजारी का नतीज़ा है कि आज कोर्ट को इसमें दखर देना पड़ा और कोर्ट ने साथ तरो ते कहा कि जो आपने पहले विच्यापन निकाला था 40-45 वाले थे उसी पर भरती आओंगी ना कि जो आपने परिक्षा से दो दिन पूर जब आप 330 कैटेग्री में भरती करने के सोच रहे हैं उस पर बिलकुल इसकिसी प्रकार से भरती नहीं होगी तो मान सकते हैं अधिकारी और जो भी सरकार को जटका है लेकिन सरकार की तरफ सी माना जा रहा है कि एक बाप फिर से डबल बेंच में गुहार लगाई रहा है कि अगर सरकार गुहार नहीं लगाती तो इससे सरकार का बैक फूट मान जाएगा इती कितल से फिलाल आर्शट राफ पांटो जो फिच्छ वर्थी के अभियार्थी थे उनको काफी रहात मिली है उनने काफी खुशी का महौल है और फिलाल सरकार काटल एक्टेंच या होगा यह तो आनने लगाश बताएगा लेकिन सूत्रों के मालें तो डबल बेंच में देखिए जिस तरह से आर्शट रजा पांसो सिच्छ वर्थी थी उसके बाद चात्र का परणाम आया सब तो खुश से लेकिन जब इस परिच्छा के पहले ही जब तीसो तेटीस के टेगरी का विज्यापन निकाल दिया आता है उस पर काफी मिराथा हुई थी आला कि उनमे पे उसी किटेगरी में परिच्छा पास की जी चालिश और तालिश की तो काफी रहत मान जा रहा है लेकिन अभी फिलाल उनका कहना है कि अभी लड़ाई और बाकी है क्योंकि सरकार अगला कदम जरूर उठाएगी और कोर्ट डवल बेंच हो जाएगी तो उसके लिए पी त करेंगे जब तक पास देखें जिसमें गल्ती सरकार के अधिकारियों की मानी जा रही थी क्योंकि अगर पहले आप विख्यापन होता है वो सालिश और पैतालिश की कैटेगरी निकालते हैं कि चालिश और पैतालिश परसंते ही होंगी परिच्छा के दो दिन पहले आप फि करेंगे जब तक प्रैसला प्रहता है अब सरकार कोर्ट के मानचा है कि उसी क्यापन के ताहरे भरिच्णतिन निकाला था और आभ माना जाए कि आगे भी अगर डेबल बेंश जाते हैं तो सर्क्षा कोड का यही रुख रहेगा जो आभी साई यह है लेकिन वसा बताब manufactured मूल भी क्या पन था तो माना जाए कि बहने ही पोसेशिंग नंबा हो लेकिन सरकार ने पर पोस्टिंग दे भी थी और फिलाल वो अपने एक जो अपने ही पोस्टिंग में काम कर रहे हैं अरो थोड़ा सा पेच्छे भी हम जानना चाहेंगे आपसे 40-45 का कट अप लेकिन उससे कम कर दिया गया और 30-33 का क्या वजह बताई गई कोट में किस तरह है कि दली सरकार की तरफ से रखी गई क्या वजह थी कि कम कर दिया गया कट अप को अब देखी जब सरकार की तरफ से यह कहा जिया बया जब सरकार कर दे तो प्रिक्षा के पहले अपने कुछ लोगों को सपोर्ट करने कि यह कुछ लोगों को लाब देने के लिए 303 कर देते हैं तो यह अब देखी तरफ साथ दोगा है लेकिन जब सरकार की तरफ सरकार की तरफ सिता की हमने पहले यह निकाला का यह मेरा अधिकार है हमारा अधिकार है कि हम इसको परिच्छा से पहले किसी भी समय इसको विग्यापन निकाल कर दोबारा इसको हम किसी भी कैटेगरी में लेकिन फिलाल सरकार की तनीलों को बोर्ट में नकार दिया है और वैसा सब्सक्ते सामने है कि जो 65,800 चात्रों है जो अब ब्यार्टी पे उनको जीत मिली है चात्रों को जीत मिली है अरुन एक सवाल और आपने जिक्र किया कि कुछ लोगों की पोस्टिंग हो गई उनका काट आप 40-45 वाला ही था और कितने लोग हैं जिसकी पोस्टिंग हो गई उस काट आप पर और कितने लोग बचे हुए हैं बहुत बाद शुक्री आरुन एस जान कितने लोगों को जीत में पोस्टिंग देड़ी थी जो इंपजार करने इस सरकार की जैसे ही वो कहीं पर संभामने बनती हैं उनको पोस्ट के जाएगा लेकिन असर्म में वज़ा थी कि हाई कोस्ट का पैसला आजा है उसके बाद इन को पोस्ट के जाएगा बहुत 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 शुक्री आरुन इस जानकारी के लिए आपका